Hi everyone, welcome to Cell competitive English learning. जैसा कि मैंने कहा ही था कि आज की वीडियो में हम parts of speech के क्वेश्चंस करेंगे CDS के क्वेश्चन पेपर से। CDS का एग्ज़ाम साल में दो बार होता है, तो 2022 के दोनों ही क्वेश्चन पेपर से हम parts of speech के क्वेश्चंस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, let's start. हर बार की तरह इस बार भी आपको 5 सेकेंड्स मिलेंगे आंसर करने के लिए, उसके बाद मैं अपना आंसर बताऊंगी। अगर आपको ज़्यादा टाइम लगे तो आप वीडियो को पॉज कर लीजिएगा, पर कोशिश करिएगा कि 5 सेकंड्स में ही आंसर करें। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the conclusions that they came to are highly questionable. Questionable को बताना है कि कौन सा parts of speech है। फर्स्ट ऑप्शन है नाउन, सेकंड ऑप्शन है एडजेक्टिव, थर्ड ऑप्शन है एडवर्ब, फोर्थ ऑप्शन है जेरेंट। Time starts now. Stop. ये क्वेश्चनेबल जो वर्ड है वो किसे क्वालिफाई कर रहा है? कंक्लूजन्स को। कंक्लूजन्स बता रहा है कि कैसे कैसे हैं, हाईली क्वेश्चनेबल है, ठीक है। तो कंक्लूजन क्या है? नाउन। जो चीज़ नाउन को क्वालिफाई करे वो क्या होती है? एडजेक्टिव। तो क्या हुआ ये? एडजेक्टिव। और यहीं पर हाईली क्या है? हाईली किसे क्वालिफाई कर रहा है? अगर हाईली पूछा होता तो क्या होता? क्वेश्चनेबल को क्वालिफाई कर रहा है, क्वेश्चनेबल एडजेक्टिव है, जो चीज़ एडजेक्टिव को क्वालिफाई करे एडवर्ब। तो हाईली यहाँ पर एडवर्ब है, ठीक है। और हमारा आंसर क्या होगा? एडजेक्टिव, क्योंकि हमें क्वेश्चनेबल पूछा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, try to knock that vase over. हमें ओवर को बताना है कि कौन सा parts of speech है। पहला ऑप्शन है प्रेपोजिशन, सेकंड ऑप्शन है कंजंक्शन, थर्ड ऑप्शन है एडजेक्टिव, फोर्थ ऑप्शन है adverb. Time starts now. Stop. Try to knock that vase over. Knock, ठीक है, किसे क्वालिफाई कर रहा है ओवर? नॉक को, ठीक है। Where over, where to knock that vase over, नीचे, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो ओवर है वो नॉक को क्वालिफाई करने की वजह से, वर्ब को क्वालिफाई करने की वजह से क्या हुआ? एडवर्ब। तो आंसर है डी, एडवर्ब, ठीक है। कौन सा एडवर्ब हुआ? एडवर्ब ऑफ प्लेस, जगह बता रहा है कहाँ पे, ओवर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है, this year marks the quincentenary of Columbus voyage to America. हमें क्विंसेंटिनरी को बताना है कि क्या है ये। फर्स्ट ऑप्शन है नाउन, सेकंड ऑप्शन है एडजेक्टिव, थर्ड ऑप्शन है एडवर्ब, फोर्थ ऑप्शन है आर्टिकल। Time starts now.
Stop. This year marks the quincentenary. सबसे पहले तो क्विंसेंटिनरी का मीनिंग समझ लीजिए। 500th anniversary को बोलते हैं, क्या बोलते हैं? क्विंसेंटिनरी, ठीक है, of Columbus voyage to America. तो यहाँ पर क्विंसेंटिनरी क्या है? क्विंसेंटिनरी वैसे भी क्या होता है? नाउन। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा हमारा? ए, क्योंकि हम जनरल एक थिंग की बात कर रहे हैं, 500th anniversary, तो एनिवर्सरी भी क्या है? नाउन, तो क्विंसेंटिनरी भी क्या हुआ? नाउन, ठीक है। चलिए next question, I would like an ice cream, are you having one too? ये तो हम पीछे पढ़ के भी आए हैं वन के बारे में, ये I am sure आपको आता होगा, ठीक है। वन को बताना है कि क्या है, नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब, ठीक है। Time starts now. Stop. One, ये जो वन है वो किसे रिप्लेस कर रहा है? आइसक्रीम को। किसके लिए आया है? आइसक्रीम के लिए। आइसक्रीम क्या है? नाउन। जो चीज़ नाउन को रिप्लेस करे उसे क्या बोलते हैं? प्रोनाउन। तो वन यहाँ पे कैसे यूज़ हुआ है? एज प्रोनाउन। तो हमारा आंसर क्या हुआ? बी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, I still cherish the memories of those far off days. हमें फार ऑफ को बताना है कि ये कौन सा parts of speech है। पहला ऑप्शन है प्रेपोजिशन, सेकंड ऑप्शन है कंजंक्शन, थर्ड ऑप्शन है एडजेक्टिव, फोर्थ ऑप्शन है adverb. Time starts now. Stop. क्या लग रहा है ये जो फार ऑफ है वो किसे क्वालिफाई कर रहा है? डेज को। डेज क्या है? नाउन। बता रहा है कौन से दिन? पुराने दिन, ठीक है, पिछले दिन, ठीक है। I still cherish the memories of those far off days, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो डेज को क्वालिफाई करने की वजह से फार ऑफ क्या होगा? जो चीज़ नाउन को क्वालिफाई करे क्या होती है? एडजेक्टिव। तो हमारा आंसर क्या है? सी, एडजेक्टिव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, my parents lent me the money, otherwise I could not have afforded the trip. First option है एडजेक्टिव, सेकंड ऑप्शन है एडवर्ब, थर्ड ऑप्शन है कंजंक्शन, फोर्थ ऑप्शन है पार्टिसिपल। Time starts now. Stop. अगर आपको parts of speech part 1 में याद हो तो मैंने वहाँ पे कहा था कि कभी कभी एडवर्ब जो है वो पूरे सेंटेंस को क्वालिफाई करता है, ठीक है। अगर हम एक बार इसको सोचने को अगर कुछ सोच सकते थे, एडजेक्टिव तो होने के चांसेस है नहीं, ठीक है। कंजंक्शन तब होती अगर यहाँ पे ऐसे फुल स्टॉप फुल स्टॉप ना होता, ठीक है, तब सोच सकते कि ये कंजंक्शन है, क्योंकि ये तो दो अलग अलग सेंटेंसेस हैं, ठीक है। तो अगर कुछ हो सकता था तो ये कनेक्टर हो सकती थी, कनेक्टर तो ऑप्शंस में ही नहीं है, ठीक है। तो फिर अब यहाँ पे कंफ्यूजन कहाँ रह गया, एडवर्ब को और कंजंक्शन को, ठीक है। तो कंजंक्शन तो हो ही नहीं सकती क्योंकि ये यहाँ पे ये दो फुल स्टॉप लगे हैं, एक ही सेंटेंस नहीं है, ना कंपाउंड सेंटेंस है ना कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, ठीक है। तो यहाँ पर अदरवाइज़ क्या है, एडवर्ब है जो पूरे के पूरे सेंटेंस को क्वालिफाई कर रहा है। Otherwise I could not have afforded the trip, ठीक है। तो ये पूरे ही सेंटेंस को क्वालिफाई करने की वजह से एडवर्ब है, ठीक है। चलिए आंसर क्या है, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, I don't think I will come on Saturday. I have a lot of work to do. Besides, I don't really like parties. First option adjective, second option adverb, third option preposition, fourth option conjunction. Time starts now. Stop. Same वही क्वेश्चन है again. I don't think I will come on Saturday. I have a lot of work to do. Besides, I don't really like parties. तो तीन सेंटेंसेस हैं, ठीक है। कंजंक्शन होने का क्वेश्चन ही नहीं उठता। दूसरा प्रेपोजिशन, हाँ बिसाइड्स एज प्रेपोजिशन भी यूज़ होती है। कब यूज़ होती है, जब वो नाउन या प्रोनाउन से पहले आ रही हो, ठीक है। तो यहाँ पर तो ऐसा नहीं है कि ये एक सेंटेंस हो, इधर नाउन या प्रोनाउन हो, बाकी सेंटेंस से उसका रिलेशनशिप बना रही हो। ये तो सेंटेंस के बिल्कुल शुरू में आ रही है, तो अगेन क्या है, होल सेंटेंस को क्वालिफाई कर रही है। होल सेंटेंस को क्वालिफाई करने की वजह से ये भी क्या है, एडवर्ब, ठीक है। यहाँ पे बिसाइड्स कैसे यूज़ हुआ है, एज एडवर्ब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, she wrote me an anguished letter from her prison cell. हमें एंग्विश्ड को बताना है कि वो कैसे यूज़ हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन है नाउन, सेकंड ऑप्शन है वर्ब, थर्ड ऑप्शन है एडजेक्टिव, फोर्थ ऑप्शन है adverb. Time starts now. Stop. Letter, letter क्या है, नाउन। कैसा लेटर, एंग्विश्ड, ठीक है। तो एंग्विश्ड वर्ड जो है वो नाउन को क्वालिफाई कर रहा है, जो चीज़ नाउन को क्वालिफाई करे उसे क्या बोलते हैं, एडजेक्टिव। इसलिए हमारा आंसर क्या है, सी, एडजेक्टिव। क्लियर हुआ? चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the bottom line is that we have to make a decision today. हमें बॉटम लाइन को बताना है कि कौन सा parts of speech है। फर्स्ट ऑप्शन है नाउन, सेकंड ऑप्शन है प्रोनाउन, थर्ड ऑप्शन है एडवर्ब, फोर्थ ऑप्शन है adjective. Time starts now. Stop. Bottom line यहाँ पे कैसे काम कर रहा है, एज सब्जेक्ट हम बॉटम लाइन की बात कर रहे हैं, ठीक है। Bottom line is that we have to make a decision today, यानी कि मेन बात ये है कि हमें आज डिसीजन लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर बॉटम लाइन कैसे काम कर रहा है, एज सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट यानी कि नाउन, तो हमारा आंसर क्या होगा, ए नाउन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, there is a visitor for you. हमें ए को बताना है कि वो कौन सा parts of speech है। I hope ये तो सबको आता होगा। फर्स्ट ऑप्शन है रिलेशन प्रोनाउन, सेकंड ऑप्शन है डेफिनेट आर्टिकल, थर्ड ऑप्शन है इंडेफिनेट आर्टिकल, फोर्थ ऑप्शन है adverb. Time starts now. Stop. हम सबको पता ही है कि ए और जो एन है वो कौन से आर्टिकल्स होते हैं, इंडेफिनेट आर्टिकल्स, ठीक है। तो आंसर क्या हुआ, सी, इंडेफिनेट आर्टिकल, ठीक है। चलिए अब सॉल्व करते हैं CDS का सेकंड क्वेश्चन पेपर, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, he headed the Indian freedom struggle which paved the way for non violent struggle for other countries in the 20th century. हमें विच को बताना है कि वो कौन सा parts of speech है। फर्स्ट ऑप्शन है रिलेटिव प्रोनाउन, सेकंड ऑप्शन है एडजेक्टिव, थर्ड ऑप्शन है इंटेरोगेटिव, फोर्थ ऑप्शन है assertive. Time starts now. Stop. तो यहाँ पर विच जो है वो कैसे यूज़ हुआ है, एज कंजंक्शन, सेंटेंस के दो पार्ट्स को जोड़ रहा है। अगर आपको याद हो तो ऐसा ही एक क्वेश्चन हमने टेस्ट your English level में भी किया था और जिसकी एक्सप्लेनेशन मैंने दी थी एक्सप्लेनेशन ऑफ आंसर्स में, वहाँ पे मैंने बताया था कि विच क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन। ये रिलेटिव प्रोनाउन क्यों है, एक तो ये कंजंक्शन का काम कर रहा है और ऊपर से किसे रिप्लेस कर रहा है, किसके लिए यूज़ हुआ है, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल वर्ड के लिए। तो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल क्या है, नाउन, ठीक है। जो चीज़ नाउन को रिप्लेस करे उसे क्या बोलते हैं, प्रोनाउन। तो विच ये तो क्लियर हो गया कि प्रोनाउन है। और ये रिलेटिव प्रोनाउन क्यों है, क्योंकि ये कंजंक्शन का काम कर रहा है, ठीक है। तो relative pronoun works as conjunction. तो जो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल है वो विच का क्या हुआ, एंटीसीडेंट। ये चीज़ तो हमने बहुत बार डिस्कस कर ली कि एंटीसीडेंट क्या होता है। एंटीसीडेंट वो वर्ड होता है जो उस वर्ड को मीनिंग देता है जो उसके लिए यूज़ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे विच को मीनिंग कौन दे रहा है, हमें कैसे पता लगा कि विच किसके लिए यूज़ हुआ है, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल से। तो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल जो वर्ड है वो विच का क्या है, एंटीसीडेंट। तो विच यहाँ पे कैसे यूज़ हुआ है, एज रिलेटिव प्रोनाउन, क्योंकि ये कंजंक्शन का काम कर रहा है। तो आंसर है हमारा ए, रिलेटिव प्रोनाउन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the lake is one of the more beautiful ones in the country. हमें ब्यूटीफुल को बताना है कि वो कैसे यूज़ हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन है एज एडजेक्टिव, सेकंड ऑप्शन है एडवर्ब, थर्ड ऑप्शन है क्वांटिफायर, फोर्थ ऑप्शन है noun. Time starts now.
Stop. Lake की क्वालिटी है कि वो ब्यूटीफुल है, ठीक है, तो लेक जो है वो नाउन है, नाउन की क्वालिटी एडजेक्टिव, तो आंसर हमारा क्या है? ए, एडजेक्टिव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where there is peace for some time there will be prosperity. हमें वेयर को बताना है कि वो कैसे यूज़ हुआ है, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन है इंटेरोगेटिव, सेकंड ऑप्शन है एडवर्ब, थर्ड ऑप्शन है एडजेक्टिव, फोर्थ ऑप्शन है relative pronoun. Time starts now. Stop. ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, इसको हम इस तरह से समझते हैं। इसको ऐसे लिखें अगर, there will be prosperity where there is peace. अब देखिए, अब ये जो वेयर है वो किसके लिए आ रहा है? प्रॉस्पेरिटी के लिए। जैसे विच मैंने बताया था कि रिलेटिव प्रोनाउन है, उसी तरह वेयर जो है वो रिलेटिव एडवर्ब है। एक तो रिलेटिव एडवर्ब क्यों है? क्योंकि ये कंजंक्शन का काम कर रहा है, सेंटेंस के इस पार्ट को उस पार्ट से जोड़ रहा है, और इसका एंटीसीडेंट क्या है? प्रॉस्पेरिटी नाउन, ठीक है। अपने एंटीसीडेंट को रेफर करते हुए क्या बता रहा है ये? प्लेस। तो रिलेटिव जो एडवर्ब होता है वो अपने एंटीसीडेंट को रेफर करते हुए क्या इंडिकेट करता है? टाइम, मैनर, प्लेस या रीज़न। क्लियर हुआ? तो ये क्या बता रहा है? प्लेस। कहाँ पे प्रॉस्पेरिटी होगी? जहाँ पर पीस होगी। तो क्या बता रहा है ये? प्लेस। एक तो ये प्लेस को इंडिकेट कर रहा है और दूसरा कंजंक्शन का काम कर रहा है, इसलिए ये क्या है? रिलेटिव एडवर्ब, ठीक है। इसको और डिटेल में पढ़ेंगे जब हम एडवर्ब टॉपिक करेंगे। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं इंग्लिश के, एक रिलेटिव प्रोनाउन और एक रिलेटिव एडवर्ब, ठीक है। अभी के लिए आप इतना याद रखें कि जब भी विच जो है एज कंजंक्शन काम करे तो वो क्या है? रिलेटिव प्रोनाउन है। सिमिलरली जब भी वेयर एज कंजंक्शन काम करे तो वो क्या है? Relative adverb. तो हमारा आंसर क्या हुआ? एडवर्ब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, honesty is the best policy. हमें ऑनेस्टी को बताना है कि कौन सा parts of speech है। फर्स्ट ऑप्शन है काउंटेबल नाउन, सेकंड ऑप्शन है प्रोनाउन, थर्ड ऑप्शन है कॉमन नाउन, फोर्थ ऑप्शन है अनकाउंटेबल नाउन। ये तो सबको आता होगा। चलिए टाइम स्टार्ट होता है now.
Stop. हाँ जी, ऑनेस्टी क्या है? Abstract noun. Abstract noun options में नहीं लिखा, पर एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होते हैं? अनकाउंटेबल। That's why हमारा आंसर क्या होगा? D, uncountable. Clear है? चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, alas we have been defeated. हमें अलास को बताना है कि वो कैसे यूज़ हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन है एडजेक्टिव, सेकंड ऑप्शन है कनेक्टर, थर्ड ऑप्शन है इंटरजेक्शन, फोर्थ ऑप्शन है interrogative. Time starts now. Stop. बताया था कि ऐसे words hurray, alas, bravo, yes, no, ugh क्या होते हैं? इंटरजेक्शन। तो हमारा आंसर क्या होगा? सी, इंटरजेक्शन। क्लियर है? ये तो इजी था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। There is many a slip between the cup and the lip. ठीक है, हमें बिटवीन को बताना है कि वो कैसे यूज़ हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन है प्रेपोजिशन, सेकंड ऑप्शन है एडवर्ब, थर्ड ऑप्शन है कनेक्टर, फोर्थ ऑप्शन है कंजंक्शन। Time starts now. Stop. चलिए सबसे पहले तो इसका मीनिंग समझ लेते हैं। ये एक प्रोवर्ब है जिसका मीनिंग होता है कि even when the good outcome is certain the things can go wrong. ठीक है, कि जब हम श्योर हों कि हाँ सब कुछ ठीक होगा तो एन वक्त पे चेंज हो सकता है सब कुछ। ठीक है, तो इसका सिमिलर एक प्रोवर्ब क्या होगा? Do not count the chickens before they hatch. ठीक है, चलिए तो यहाँ पे ये जो बिटवीन है, बिटवीन हमने पता ही है जनरली कैसे यूज़ होती है एज प्रपोजिशन, तो यहाँ पे भी कैसे यूज़ हुई है एज प्रपोजिशन, किसमें रिलेशनशिप बता रही है? स्लिप वर्ड में और the cup and the lip phrase में। ठीक है, तो यहाँ पर फ्रेज और एक वर्ड में रिलेशनशिप बताने की वजह से बिटवीन कैसे यूज़ हुई है एज प्रपोजिशन। ठीक है, चलिए हमारा आंसर क्या होगा? ए, प्रपोजिशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a zero is a zero always. हमें जीरो को बताना है कि कैसे यूज़ हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन है नाउन, सेकंड ऑप्शन है कंपाउंड नाउन, थर्ड ऑप्शन है प्रोनाउन, फोर्थ ऑप्शन है adjective. Time starts now. Stop. अच्छा, किस किस को लगा कि ये जो जीरो है वो एडजेक्टिव है, बताइए। A zero is a zero always. नहीं, जीरो यहाँ पर कैसे यूज़ हुआ है? As noun. अब जैसे मैं बोलूँ I am a doctor, ठीक है, तो आप कहें कि डॉक्टर भी एडजेक्टिव है, कि आई की क्वालिटी है कि वो डॉक्टर है। नो, यहाँ पर जो डॉक्टर है वो नाउन है। क्यों? क्योंकि उसके आगे अ यूज़ हुआ है। ठीक है, तो नाउन के साथ ही तो आर्टिकल्स यूज़ होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर डॉक्टर वैसे भी क्या है, नाउन है। कौन सा नाउन है? कॉमन नाउन है, that's why doctor noun. Similarly यहाँ पर क्या है, ज़ीरो भी नाउन है, क्योंकि उसके आगे अ यूज़ हुआ है, तो इसी से क्लियर हो गया कि ये नाउन है। अगर मैं बोलती she is beautiful, तो यहाँ पे अ अगर आए तो वो गलत है। क्यों? क्योंकि ब्यूटीफुल जो है वो एडजेक्टिव है। आर्टिकल्स एडजेक्टिव के लिए नहीं यूज़ होते, नाउन्स के लिए यूज़ होते हैं। ठीक है, पर अगर मैं यहाँ पे आगे फर्दर गर्ल वर्ड लिख दूँ तो यहाँ पर ये जो अ वर्ड है वो गर्ल नाउन के लिए यूज़ हो रहा है, बट इसकी प्लेसमेंट कहाँ होगी? एडजेक्टिव के आगे। और किसके अकॉर्डिंगली होगी? According to the adjective. अगर एडजेक्टिव जो है कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है तो ए आएगा, अगर एडजेक्टिव जो है वोवल साउंड के अल्फ़ाबेट से शुरू हो रहा है तो एन आएगा। ठीक है, सिमिलरली अगर यहाँ पर ऑनेस्ट होता ब्यूटीफुल की जगह तो क्या आता? She is an honest girl. ठीक है, समझ में आया? चलिए, तो इतना क्लियर हो गया कि जो आर्टिकल्स होते हैं वो नाउन के लिए यूज़ होते हैं, that's why zero यहाँ पर क्या है, नाउन है। और अगर मैं इतना पूछूं ये प्रेडिकेट कितना, कौन सा प्रेडिकेट हुआ? ये हम पहले पढ़ के आए हैं बेसिक इंग्लिश ग्रामर पार्ट 1 में। ये प्रेडिकेट कौन सा प्रेडिकेट हुआ? प्रेडिकेटिव नाउन, क्योंकि इसमें नाउन जो है वो यूज़ हुआ है, इसीलिए हमारा आंसर क्या है? नाउन, ए। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Ravi and Megha reached first but Guha and Savi finished third. हमें बट को बताना है कि वो कैसे यूज़ हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन है इंटरजेक्शन, सेकंड ऑप्शन है कंजंक्शन, थर्ड ऑप्शन है कनेक्टर, फोर्थ ऑप्शन है pronoun. Time starts now. Stop. Ravi and Megha reached first अपने आप में कंप्लीट है, ठीक है, meaning. Similarly Guha and Savi finish third, ये भी कंप्लीट है। बट कैसी कंजंक्शन होती है? कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, जो दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को जोड़ती है। कैसा सेंटेंस बनाती है? Compound sentence. तो हमारा आंसर क्या है? बट क्या है? कंजंक्शन। तो आंसर क्या होगा? B, conjunction. Clear है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, may you be blessed with all good things of life. हमें ऑल को बताना है कि वो कैसे यूज़ हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन है वर्ब, सेकंड ऑप्शन है एडवर्ब, थर्ड ऑप्शन है नाउन, फोर्थ ऑप्शन है pronoun. Time starts now.
स्टॉप। ऑल के हमने बहुत सारे एग्जांपल्स किए थे कि वो एज एडजेक्टिव भी यूज़ होता है, एज एडवर्ब भी यूज़ होता है, एज नाउन भी यूज़ होता है, एज प्रोनाउन भी यूज़ होता है। तो क्या लग रहा है आपको कि यहाँ पे कैसे यूज़ हो रहा है? तो देखिए जो थिंग्स वर्ड है वो कैसे क्या है, नाउन, ठीक है। अब थिंग्स की क्वालिटी है कि कौन सी, गुड। गुड कैसे यूज़ हुआ है, एडजेक्टिव। ऑल आगे फर्दर किसे क्वालिफाई कर रहा है, सारी अच्छी चीज़ें, ठीक है। सारी जो है वो किसको क्वालिफाई कर रहा है, अच्छी को। एडजेक्टिव को क्वालिफाई करने की वजह से ऑल क्या हुआ, एडवर्ब, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हुआ, बी एडवर्ब। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। He is the most sought after teacher in the school. हमें द को बताना है कि वो क्या है। फर्स्ट ऑप्शन है डिटर्मिनर, सेकेंड ऑप्शन है एडवर्ब, थर्ड ऑप्शन है एडजेक्टिव, फोर्थ ऑप्शन है interjection. Time starts now. Stop. Okay, the हमने पहले भी पढ़ा था कि आर्टिकल होते हैं और आर्टिकल्स किसके टाइप होते हैं, डिटर्मिनर्स की। तो हमारा आंसर सीधा ही है कि क्या है, डिटर्मिनर, ठीक है, क्लियर है। और क्योंकि यहाँ पे टीचर मोस्ट सॉट आफ्टर, ठीक है, सॉट आफ्टर एडजेक्टिव, और वो भी अपनी कौन सी डिग्री में, सुपरलेटिव डिग्री में मोस्ट वर्ड यूज़ हो रहा है, ठीक है। और सुपरलेटिव डिग्री के साथ the use होता ही है, ये तो रूल है, ठीक है। तो यहाँ पर द क्या है, the article है, आर्टिकल जो है वो डिटर्मिनर्स की सब टाइप है एक, तो आंसर क्या होगा, डिटर्मिनर, ठीक है। तो I hope आपको क्लैरिटी आई होगी कि CDS के एग्ज़ाम में किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। ऐसे ही क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हम आगे भी करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और आगे भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और जाने से पहले, फल देना है उसकी जिम्मेदारी, तू करता रह बस अपनी तैयारी।